हेलो एवरीवन, आप सभी का pathfinders by Unacademy पे स्वागत है। russia ukraine war के बारे में आप सबको तो पता ही होगा। पिछले दो साल से ये WAR नॉन स्टॉप चल रहा है। इस WAR के पीछे रीजन क्या है, इसके बारे में बहुत सारे हाइपोथेसिस हैं। वेस्टर्न मीडिया ये कहता है कि russia जो है वो इस तरीके की इंटेंशंस हमेशा से रखता है। russia एक नॉन डेमोक्रेटिक, मिलिट्रिस्टिक, उसके इंटेंशंस काफी खराब हैं, वो इंपीरियलिज्म को सपोर्ट करता है। सो वेस्ट का ये मानना है कि ये पूरा चीज, ये जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट है, उसका जड़ russia है। लेकिन अगर रशियन मीडिया और रशियन लोगों से बात करेंगे सो उनका कहना है कि because of the western predatory geopolitics, जो वेस्ट ने गलत तरीके से जियोपॉलिटिक्स किया है, उसकी वजह से russia को अपने सर्वाइवल के लिए लड़ना पड़ रहा है। तो ये दो हाइपोथेसिस हैं जो अलग-अलग परसेप्शन बताते हैं इस WAR के बारे में। हमारे इस सेशन में आज हम लोग एक नए परसेप्शन के बारे में जानेंगे कि आखिर क्यों russia ने इस तरीके का WAR स्टार्ट किया with Ukraine. So I welcome everyone of you. आगे बढ़ने के पहले ये देख सकते हैं आप जो एक सबसे बड़ा रीजन रहा है इस WAR को स्टार्ट होने में। जब कोल्ड WAR चल रहा था तो एक तरफ कैपिटलिज्म और लिबरलिज्म को एक्सपैंड करने के लिए नाटो को बनाया गया था। नाटो का काम था कि सोवियत को कंटेन करना। तो दूसरी तरफ सोवियत यूनियन ने वारसो पैक्ट बनाया था और उस वारसो पैक्ट का काम था लिबरलिज्म और कैपिटलिज्म जैसे विचारधाराओं को russia और आस पड़ोस के देशों में नहीं आना। तो इसलिए एक तरफ नाटो बनाया गया और दूसरे तरफ वारसो पैक्ट बनाया गया। लेकिन जब कोल्ड WAR खत्म हो गया, सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया, तो वारसो पैक्ट को भी बंद कर दिया गया। लेकिन एक चीज जो अभी भी कोल्ड WAR का कंटिन्यू रहा वो था नाटो। और नाटो केवल कंटिन्यू नहीं रहा, रादर नाटो कॉन्स्टेंटली एक्सपैंड किया। ये पहले इमेज में देख सकते हैं आप कि कौन से कंट्री जो पर्पल में है वो 1997 के पहले थे। उसके बाद देख सकते हैं आप लगभग 14 ऐसे कंट्रीज हैं जो कोल्ड WAR के बाद नाटो ज्वाइन करते हैं। अभी रिसेंटली फिनलैंड ने भी नाटो को ज्वाइन कर लिया है और उससे वो 15वां कंट्री बन गया है जिसने नाटो को ज्वाइन किया है। तो इस तरीके से देखते हैं आप नाटो जो है वो कॉन्स्टेंटली एक्सपैंड किया है। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि Unacademy आईएएस के ऑफलाइन मीडियम में बैचेस इंग्लिश मीडियम में स्टार्ट होने जा रहे हैं करोल बाग ब्रांच में। हिंदी मीडियम में मुखर्जी नगर ब्रांच पे बैचेस स्टार्ट होने जा रहे हैं।
इसके अलावा Prayagraj के बच्चों के लिए भी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, हमारे English as well as Hindi medium में बैचेस स्टार्ट होने जा रहे हैं। इसके अलावा आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Unacademy के वेबसाइट, हमारे ब्रांचेस पे विजिट कर सकते हैं या हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आपको सारे स्कॉलरशिप और अपकमिंग बैचेस के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इसी एक्सपेंशन को Putin बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, लेकिन Putin 14 कंट्रीज नाटो में ऐड हो गया, लेकिन वो चुप रहे। लेकिन एक चीज जहां पर वो कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते वो था Ukraine. और इसीलिए 2008 में जब पहली बार नाटो के बुचारेस्ट समिट में यह बात हुई कि क्या Ukraine को भी शामिल करना चाहिए नाटो में, तो नाटो कंट्रीज का एक सहमति बना कि Ukraine को भी नाटो के अंदर जगह देनी चाहिए। इसी के बाद पहली बार Putin ने कहा वेस्ट को, आप अपने सीमाओं के आगे ना बढ़ें, don't overstep, be in your limit. तो Ukraine एक काफी सेंसिटिव इशू था Putin के लिए। इसी तरीके से वेस्ट और Putin के बीच में प्रॉब्लम बढ़ी। 2014 में फाइनली russia ने आर्मी भेज के दो चीजें अपने कब्जा में ले ली Ukraine का। एक एरिया था क्राइमिया, जो आप देख सकते हैं Ukraine के साउथ में एक आइलैंड है, और दूसरा रीजन जो russia ने एक तरीके से ऑक्यूपाई कर लिया था वो था ईस्टर्न Ukraine, जहां पे लुहांस्क डोनेस्क वाला रीजन आता है। आप सेकंड इमेज में देख सकते हैं कि जो ईस्टर्न पार्ट ऑफ Ukraine है उसको भी बहुत हद तक russia ने अपने अंदर ऑक्यूपाई कर लिया था। 2014 में russia ने ऐसा किया क्यों था? Because 2013 में Ukraine में एक सत्ता पलट होता है। इसके पहले Ukraine के जो लीडर थे, जिनका नाम था विक्टर यानुकोविच, वो russia से काफी करीब थे। लेकिन उसके बाद एक काफी बड़ा प्रोटेस्ट हुआ और उसकी वजह से उस समय के तत्कालीन Ukraine के प्रेसिडेंट को रिजाइन करना पड़ा और जो नए Ukraine के प्रेसिडेंट आए वो प्रो वेस्टर्न थे। वो जब पावर में 2013 में आए तो उसके बाद उनका कांस्टेंट ऑब्जेक्टिव था नाटो और यूरोप यूनियन को ज्वाइन करना, और यही बात Putin को पसंद नहीं आया था। इसलिए Putin ने पहला मैसेज वेस्ट को दिया कि कोल्ड WAR के बाद मैं शांत पड़ा हुआ हूं, बट मैं कमजोर नहीं हुआ हूं। और इसीलिए 2014 में पहली बार russia ने अपना शक्ति प्रदर्शन किया और क्राइमिया और ईस्टर्न Ukraine को बहुत हद तक छीन लिया। अब हम लोग आ जाते हैं 2022 में। 2022 में आखिर ऐसा क्या हुआ कि russia को Ukraine के ऊपर इस तरीके का WAR करना पड़ा? 2021 के लगभग Ukraine और नाटो के बीच में जो रिलेशंस था वो काफी ज्यादा बढ़ गया था।
कॉन्स्टेंटली उन दोनों के बीच में मिलिट्री ड्रिल्स, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ये भी काफी ज्यादा बढ़ गया था। साथ ही साथ एनहांस्ड ट्रेड पार्टनर जो नाटो का एक स्टेटस है वो भी Ukraine को दे दिया गया था। तो Putin को ये बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। फिर Putin ने सोचा कि क्यों ना इस मौके का फायदा उठाकर Ukraine के ऊपर इन्वेजन किया जाए। समय भी Putin के साथ था क्योंकि कोविड था, सभी लोग डिस्ट्रैक्टेड थे, सभी लोग परेशान थे, सारे कंट्रीज अपने अंदर के प्रॉब्लम, डोमेस्टिक प्रॉब्लम से जूझ रहे थे और russia को चाइना का सपोर्ट भी था इस समय। सो russia को लगा कि अगर वेस्टर्न कंट्रीज मुझ पे सैंक्शन लगाते भी हैं तो उससे क्या ही फर्क पड़ रहा, मैं अपने सामान को चाइना के पास भेज सकता हूं और India तो मेरा ट्रस्टेड पार्टनर है ही। तो इस कॉन्टेक्स्ट में 2022 में russia ने Ukraine के ऊपर इन्वेजन किया। लेकिन एक बात शायद आपको नहीं पता होगा कि जो 2021 में russia ने यूएस से एक चीज पूछा था कि क्या आप मुझे एक लिखित लीगल गारंटी देते हो कि Ukraine कभी भी नाटो को ज्वाइन नहीं करेगा। यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज ने मना कर दिया। वो कहें कि Ukraine आखिरकार एक सॉवरन कंट्री है और सॉवरन कंट्री को अपना डिसीजन लेने का बिल्कुल हक है, तो मैं क्यों होता हूं बोलने वाला Ukraine को कि वो नाटो ज्वाइन करे या ना करे। और Putin को समझ में आ गया था कि ये जो पेचीदा सा आंसर आया है, डिप्लोमेटिक आंसर आया है, इसका मतलब Ukraine नाटो ज्वाइन कर सकता है। इसलिए फाइनली 2022 में Ukraine के ऊपर russia ने इस तरीके के इन्वेजन को लॉन्च किया। पहला रीजन है कि russia अपने सर्वाइवल के लिए ये पूरा चीज कर रहा है। अगर आप किसी के घर के घर में जाकर किसी को पत्थर मारोगे तो वो अपने बचाव के लिए आएगा, और इसी तरीके से russia भी अपने आप को बचाने के लिए आगे आया है। बहुत पुरानी एक कैथरीन द एम्प्रेस करके थी जो russia की रानी थी, उन्होंने कहा था to survive Russia has to expand. इसीलिए russia हमेशा से इस तरीके के बफर स्टेट्स को अपने अंदर लाना चाहता है। अब इन बात को छोड़ के जो इस सेशन का मेन मुद्दा है कि क्या कोई तीसरा रीजन भी है जिसकी वजह से russia ने Ukraine पे अटैक किया, वो reason New York Times, Business Standards, CNN, बहुत सारे ऐसे अखबारों में कवर किया गया है कि एक और रीजन जो बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है, जो हम शायद भूल जाते हैं, मीडिया उसको रिपोर्ट नहीं करती है, वो है रिसोर्स। जी हां, Ukraine के पास दुनिया में बहुत ज्यादा रिसोर्स है और इसी रिसोर्स का बहुत ज्यादा रेलेवेंस है आज के दौर में।
तो Ukraine के पास जो एक रिसोर्स है उसकी वजह से भी एक हाइपोथेसिस है कि हो सकता है russia ने इसीलिए अटैक किया। और अगर REORSES की भी बात करें तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स है Ukraine के पास, जो एक्सपेक्टेड है कि उसके पास ये रिसोर्स हो सकता है, वो है आज का सबसे इंपॉर्टेंट रिसोर्स, वो है Lithium. Lithium जिसको हम व्हाइट गोल्ड भी कहते हैं, और आज Lithium हर एक चीजों में यूज होता है। जिस तरीके से हम क्लाइमेट चेंज के लिए रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ फोकस कर रहे हैं, जिस तरीके से हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए बैटरी पे फोकस कर रहे हैं, जिस तरीके से हम डिजिटल टेक्नोलॉजीज का प्रोलिफरेशन की बात कर रहे हैं, उन तमाम चीज में Lithium की जरूरत बहुत ज्यादा है। और अगर आप न्यूयॉर्क टाइम के रिपोर्ट की बात करें तो Ukraine में दुनिया का सबसे ज्यादा lithium resources एक्सपेक्टेड है। Ukraine has one of the largest lithium reserves in the world. तो ये बताता है कि Ukraine की अहमियत कितनी ज्यादा है आज के तौर पर। सेम चीज वैलेटी क्लिफर्ड अपनी किताब में भी लिखते हैं कि किस तरीके से Ukraine फ्यूचर में एक Lithium पावर बन सकता है। और बिकॉज इसके पास इतना Lithium है तो बहुत सारे कंट्रीज जो है वो Ukraine के साथ एक रिलेशन को बनाना चाहते थे। उसमें सबसे खास हमारे लिए है चाइना। देख सकते हैं आप last paragraph, the Chinese company Chengxin Lithium, उन्होंने भी डोनेस्क और किरोवोग्राड रीजन में Lithium को एक्सप्लॉइट करने के लिए बहुत ज्यादा प्रयास किया है। Lithium के अलावा भी Ukraine के पास बहुत ज्यादा REORSES हैं। जैसे आप India टुडे का ये इमेज देख सकते हैं, Ukraine is second globally in gallium extraction, fifth globally in germanium extraction, sixth globally in titanium extraction, seventh globally in iron extraction, eighth globally in manganese extraction. अगर आप इस टेबल की बात करें तो ऑयल एंड गैस में second biggest known reserve in gas reserve in Europe. Iron ore की बात करें, fifth largest exporter of iron ore. Titanium, 20% of the world's proven reserve. And you know that titanium is one of a critical mineral. आज जितने भी टेक्नोलॉजीज की बात कर रहे हैं वो सब टाइटेनियम से आते हैं। फूड एंड सिक्योरिटी की one of the largest distributors of wheat and corn. तो ये जो REORSES हैं, खासकर Lithium, और ये आप इतने रिसोर्स देख रहे हैं, ये russia को तो चाहिए ही होगा, इनफैक्ट किसी भी कंट्री को चाहिए होगा। सो हो सकता है कि ये एक रीजन है russia का इन्वेजन करना Ukraine का। इसको और समझने के लिए आप इस इमेज को देख सकते हैं कि जो मैक्सिमम रिसोर्स है Ukraine का वो ईस्टर्न पार्ट में है, ईस्टर्न पार्ट में है, लुशांक, मारिपोल, डोनेस्क।
तो ये जो ईस्टर्न Ukraine में देख रहे हैं, यहां पे बहुत ज्यादा आयरन एंड स्टील का रिसोर्स है, Lithium के भी बहुत सारे रिसोर्स पाए गए हैं ईस्ट में। इसलिए russia को पता है कि Ukraine को पूरा तो कब्जा नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम Ukraine का ईस्टर्न पार्ट कब्जा कर लेते हैं तो मुझे डबल बेनिफिट होगा। एक तो मेरा बफर क्रिएट हो जाएगा, जो russia चाहता भी है बफर क्रिएट करना, और दूसरा बफर के साथ वन पे वन फ्री रिसोर्स भी आ जाएगा। सो russia अपने जियोपॉलिटिक्स को भी ठीक कर पाएगा और अपने जियो इकोनॉमिकल बेनिफिट को भी ठीक कर पाएगा। सो ये एक काफी hidden but one of a strong hypothesis है कि हो सकता है russia रिसोर्स के लिए Ukraine के ऊपर, खासकर ईस्टर्न Ukraine के ऊपर बहुत ज्यादा हमला किया है। I hope आपको एक नया हाइपोथेसिस पता चला हो। If you like this video, subscribe to our channel. See you again in the next video. Thank you.
Unacademy. Let's crack it.